तो वेलकम तो टूडेज न्यू वीडियो एंड भाई आज आप रस्वा गाता है फिर एक नहीं वीडियो के साथ और आज हम बात करें भाई बाइक में नौमली भाई लोग बहुत परिशान होते हैं भाई बाई कि एवरेज कैसे इंप्रूव करें इंप्रूव करता भाई मै इस रखें इससे वाई ओल चेंज हो जाता है वाई अलग ही आपको इंप्रूव्मेंट दिखेगा आपको एवरेज में सेगन स्टैप अगर आपका बाई का पलग काफी पुराना हो चुका है तो भाई इसको जल्दी से जल्दी चेंज करते और नहीं पलग लगा है क्योंक सब्सक्राइब यह बहुत थी इंपोर्टेंट स्टैप है मेरे लिए तो मैं इसको मानता हूं बहुत से लोगों को भाई इसलिए इसलिए इंप्रूव नहीं होती मैं बताता हूं क्या है जैसे आपको अपनी बाई डबल स्टैंड वे करें और यह टैर ऐसे गुमा के देख इतना घूम रहा है तो आपकी बड़ी आवरेज देगी है उससे ज़्यादा नहीं दे सकती परफेक्ट अगर आपको इतने लूज में इससे ज़्यादा नहीं घूम रहा तो भाई इसको भाई लूज करा या फिर ब्रेक को थोड़ा लूज और बहुत से भाई बड़े को टाइट रखते हैं कि वहाई जल्दी रुचाहिए बिल्कुल नहीं रुखती लूज रखो सही रहा उससे आपके अवरेज इनकरीज होगी और यह बार देख लो अरे यहां पर एक्चर यह दर यहां पर विडियो यह तो इसलिए टैक निगों रहा बाकि यह दिखा दे लूज होना चाहिए और आगे कर दिखा दे तो आगे कर बाई से होना ची यह यहां पर नीचे बेड़ा हुआ है मैं दिहान ने दिया कि अब वीडियो आज बिल्कुल एक्स्पलेन करके ही दिखाएंगे आप अमारे चैनल पर दो बाई ऐसे कैसे थोगा ऐसे कैसे जाने देंगे फुल डिटेल वीडियो होगी अब देखाते हैं अब देखो अब दिखेगा बिल्कुल रियल यह देखो में आथ अब खड़का से लगाए तो कितना गूम गया यह देखो इतना ही गूमना चीवाई देख लो इससे टाइटर तो इसको लूज करावलों और ज्यादा भी लूजनी होना चीए मीडियम होना चीए और अब याई आगे अब मैं पैक सब्सक्राइब हुआँ कि यह देख भाई हड़का से टच किया तो कि देखो में गूम है अब ही तो गूम ही गाई तो यही चीज होनी चाहिए आपकी बाइक में भी कि यह चीज तीन स्टाइब आप करने के बाद आपकी बाइक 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 लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्स फॉर वचिंग कर दो कर दो